नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं vinita ठाकुर स्वागत करती हूं आपका अपने YouTube channel पर। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि हम हिंदी व्याकरण में संज्ञा हमने कंप्लीट कर ली थी, उसके बाद हमने प्रैक्टिस टेस्ट उसके दो से तीन किए थे, जिसमें आपके कमेंट्स आ रहे थे कि मैम टॉपिक वाइज करवाओ, उसके बाद प्रैक्टिस टेस्ट करवाएँ, ठीक है। तो इसीलिए मैं आपके लिए आज लेके आई हूँ सर्वनाम। ये हमारे दो पार्ट में कंप्लीट होगा। आज हम Part-1 में जो संज्ञा के भेद है ना, उसमें से हम आज फर्स्ट भेद जो है वो करेंगे और सेकंड जो प्रकार है वो नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, ठीक है, क्लियर है। तो जिस तरह से हमने संज्ञा किया था ना, उस तरह से हम सर्वनाम भी शुरू करते हैं। तो संज्ञा मैंने आपको क्या बताया था, अगर आपको याद हो तो मैंने संज्ञा के बारे में आपको क्या बताया था कि ये एक विकारी पद होता है, ठीक है। तो उसी तरह से दोस्तों जो ये सर्वनाम होता है ना, ये भी विकारी पद जो होता है उसका एक भेद होता है। किस तरह से, देखो अब ये हमारा क्या है, शब्द है, ठीक है, शब्द है, शब्द के बाद क्या बनता है, पद। लेकिन ये जो शब्द है ये पद कब बनता है, ठीक है, ये हमने पूरा संज्ञा जो टॉपिक था उसमें क्लियर किया था। शब्द पद कब बनता है, जब हम शब्द को कहाँ में कहाँ प्रयोग करते हैं, वाक्य में। जब शब्द वाक्य में प्रयोग हो गया तो वो शब्द ना कहलाकर पद कहलाता है। क्यों? क्योंकि शब्द का एक स्वतंत्र रूप होता है, लेकिन जो पद होता है उसका स्वतंत्र रूप नहीं होता। वो जब वाक्य में प्रयोग हो जाता है तो वो व्याकरणिक नियमों में बंध जाता है। क्लियर है? तो आगे ये पद है, तो ये पद कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से, मैंने सारा समझाया था आपको, मैं थोड़ा सा ऐसे करवा रही हूँ आपको रिमाइंड कि आपको याद रहे, ठीक है। तो विकारी और अविकारी, ठीक है। शब्द के बाद पद, और पद के कितने भेद होते हैं, दो होते हैं, विकारी और अविकारी। आगे जो हमारे विकारी पद है ना, उनके कितने भेद होते हैं, चार भेद होते हैं। कौन कौन से होते हैं हमारे, संज्ञा, सर्वनाम, संज्ञा, सर्वनाम, नंबर थर्ड क्या होता है, विशेषण, ठीक है, विशेषण, और लास्ट में क्या है हमारा, क्रिया, क्रिया, ठीक है। तो ये देखो हमने संज्ञा कंप्लीट कर ली थी, आज हम क्या कर रहे हैं, सर्वनाम शुरू कर रहे हैं आज हम, ठीक है। अब यहाँ तक आपको इतना तो समझ आ गया कि सर्वनाम जो होता है उसके भेद तो हम करेंगे ही करेंगे, लेकिन जो सर्वनाम होता है वो खुद भी किसी का भेद है। तो वो किसका भेद है, विकारी पद का भेद है। क्लियर हो गया इतना। शब्द जो है वाक्य में प्रयोग हुआ, पद बन गया। पद के हमारे दो भेद होते हैं, विकारी पद और अविकारी पद। अब ये जो विकारी पद होते हैं ना दोस्तों, ये क्या होते हैं, ये होता है परिवर्तन। इसको कहते हैं हम परिवर्तन मतलब ऐसे शब्द जिनमें लिंग, वचन, कारक और काल काल से क्या होता है, परिवर्तन होता है, उन शब्दों को ही हम विकारी शब्द कहते हैं। और विकारी जो पद होते हैं ना, वो चार प्रकार के होते हैं, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया। ठीक है, ये चार प्रकार के होते हैं। संज्ञा हमने लास्ट वीडियो में कंप्लीट कर ली थी। अब क्या है हमारा नेक्स्ट है सर्वनाम। ठीक है, तो आज जो है हम इसी सर्वनाम के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, इतना क्लियर हो गया ना आपको? तो चलो आगे देखते हैं अब हम कि सर्वनाम की जो परिभाषा है व्याकरणिक तौर पर वो क्या होती है। ठीक है, सर्वनाम की परिभाषा वैसे तो हमने हर बुक्स में यही पढ़ा है कि सर्वनाम क्या होता है, संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होने वाले शब्दों को ही सर्वनाम कहते हैं। ऐसे ही पढ़ी है ना हमने परिभाषा। मैं आपको बिल्कुल सरल शब्दों में समझाऊं तो सर्वनाम का मतलब होता है सबका नाम, मतलब ऐसा नाम जो सबके लिए फिट हो जाए। इस तरह से आपने याद रखना है सर्वनाम, सर्व प्लस नाम। सर्व का मतलब होता है सबका और नाम का मतलब नाम, मतलब सबके नाम के ऊपर जो शब्द फिट हो जाए उसी को ही हम सर्वनाम कहते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने जैसे बोला कि वह लड़का जा रहा है, तो वह जो है हमारा, वह लड़का जा रहा है, वह लड़की जा रही है, तो मैंने चाहे लड़का बोला चाहे लड़की बोला, स्त्रीलिंग बोला पुल्लिंग बोला, मेरा वह वैसे ही रहा। ठीक है, वह लड़का जा रहा है, वह लड़की जा रही है, ठीक है, मतलब वो सबके नाम पर फिट आ जाता है, उसी को ही हम क्या बोलते हैं, सर्वनाम बोलते हैं। क्लियर हो गया। और व्याकरणिक भाषा अगर आप परिभाषा आप देखें तो इसकी होती है कि सर्वनाम संज्ञा की पुनरावृत्ति, पुनरावृत्ति का अर्थ होता है रिपीटेशन। ठीक है, सर्वनाम संज्ञा की पुनरावृत्ति को रोककर वाक्य को सौंदर्यपूर्ण बनाता है। अब देखो इस परिभाषा को समझो, इसका क्या मतलब है। ये जो सर्वनाम होता है ना, तो जो संज्ञा शब्द होते हैं, व्यक्तिवाचक है चाहे जातिवाचक है, जो भी संज्ञा शब्द है ना, उसकी रिपीटेशन पुनरावृत्ति को रोकता है। ठीक है, अब कैसे रोकता है और ये कैसे सौंदर्यपूर्ण बनाता है, मैं आपको भी यहाँ पर छोटा सा पैराग्राफ लिखकर बताती हूँ। देखो है ना, रीना छठी कक्षा में पढ़ती है। ठीक है, अब आप यहाँ पे देखते चलेंगे, अपने आप ही समझ आएगा कि सर्वनाम हमारे लिए क्यों जरूरी होते हैं। ठीक है, रीना छठी कक्षा में पढ़ती है। ठीक है, रीना के पापा बैंक में काम करते हैं। ठीक है, आगे है हमारा रीना एक, रीना एक शरारती लड़की है।
ठीक है, अब मैंने ये पैराग्राफ लिखा, इसमें मैंने क्या किया कि सर्वनाम का बिल्कुल भी प्रयोग नहीं किया है। इसमें क्या है, सर्वनाम हमारा बिल्कुल भी प्रयोग में नहीं है। मैं आपको क्या समझा रही हूँ, मैं आपको समझा रही हूँ इस डेफिनेशन को कि संज्ञा की पुनरावृत्ति का क्या मतलब होता है। अब देखो, अब हम पढ़ेंगे इसको। रीना छठी कक्षा में पढ़ती है, रीना के पापा बैंक में काम करते हैं, रीना एक शरारती लड़की है। अब आप, अगर आपने गौर से ये पैराग्राफ पढ़ा होगा, सुना होगा, तो आपने एक बात गौर की होगी कि यहाँ पर किसकी रिपीटेशन बार बार हो रही है, पुनरावृत्ति जो हो रही है वो किसकी हो रही है बार बार, रीना शब्द की हो रही है ना बार बार रीना। तो यही है वो पुनरावृत्ति जो बार बार वाक्य में आ रहा है शब्द, ठीक है। रीना, अब देखो जैसे मैं पढ़ रही हूँ, रीना छठी कक्षा में पढ़ती है, पढ़ती है, रीना के पापा बैंक में काम करते हैं, रीना एक शरारती लड़की है, रीना के एक भाई है, रीना आज सुबह जल्दी उठकर स्कूल गई। अगर मैं ऐसे रीना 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 बोलती रहूँ तो क्या होता है, ये सुनने में भी थोड़ा इरिटेटिंग सा लगता है और जो एक भाषा के तौर पर ये सौंदर्य भी, सौंदर्यपूर्ण वाक्य भी नहीं लगते हमारे, ठीक है। इसीलिए इसी पुनरावृत्ति को रोकने के लिए हम संज्ञा के स्थान पर सर्वनाम का प्रयोग करते हैं। अब देखो, अब जैसे रीना की जगह हम हम वह लगा दें, अब रीना की जगह जैसे यहाँ वाक्य के अनुसार कौन सा सर्वनाम आएगा, उसके, ठीक है, यहाँ पर हम वह लगा दें। तो ध्यान से देखो, अब ये वाक्य कितना सुंदर पढ़ने में, कितना सुनने में, पढ़ने में कितना सौंदर्यपूर्ण लगेगा। किस तरह से, रीना छठी कक्षा में पढ़ती है, उसके पापा बैंक में काम करते हैं, वह एक शरारती लड़की है, ठीक है। तो यही पुनरावृत्ति रोकने के लिए हमें सर्वनामों की जरूरत पड़ती है, ठीक है, जिससे हमारा जो भाषा जो है वो सरल, सुलभ और सुनने में, पढ़ने में भी अच्छी लगती है, ठीक है। तो आइए आपको समझ कि हमें अगर हमारा काम संज्ञा से ही चल पड़ता है व्याकरण में तो हमें सर्वनाम की क्यों ज़रूरत होती है, क्यों ज़रूरत होती है, क्योंकि ये संज्ञा की पुनरावृत्ति को बार-बार रोकते हैं। सुनने में, पढ़ने में भी ये जब हम इनको प्रयोग में लाते हैं वाक्य में तो ये अच्छे लगते हैं, ठीक है। इतना तो हमें समझ आ गया कि सर्वनाम संज्ञा की पुनरावृत्ति को रोककर वाक्य को सौंदर्यपूर्ण बनाता है, तो वो कैसे बनाता है, मैं आपको ये पैराग्राफ के अकॉर्डिंग समझाया। अब देखो सर्वनाम, इसका शाब्दिक अर्थ देखें, शाब्दिक अर्थ क्या है इसका, सर्व जमा नाम। इसका मतलब होता है सबका नाम, मतलब ऐसा शब्द जो सब पर फिट आ जाए, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, वचन, हर जगह जो है वो सबके लिए फिट आ जाए, उसी को ही हम सर्वनाम कहते हैं। क्लियर है? आगे देखो, सर्वनाम क्यों जरूरी है। जब हमारी संज्ञा जो है वो सारे वाक्य क्लियर कर रही है तो हमें सर्वनाम जो है वो क्यों जरूरी लगता है, क्यों यूज करना पड़ता है हमें। तो मैंने अभी आपको पैराग्राफ का उदाहरण देकर क्लियर किया है कि सर्वनाम क्यों जरूरी होता है, संज्ञा की पुनरावृत्ति को रोकने के लिए। अगर अभी कभी सर्वनाम के बारे में आपसे पूछा जाए, कोई आपसे छोटा बड़ा पूछे कि सर्वनाम क्या होता है, तो आपने व्याकरण की परिभाषा नहीं उसके ऊपर थोप देनी है कि संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं, ठीक है। ये बहुत रटी हुई भाषा और व्याकरणिक भाषा है। अगर आप कहेंगे कि संज्ञा की पुनरावृत्ति को रोक कर वाक्य को सौंदर्यपूर्ण बनाता है, उसे सर्वनाम कहते हैं, ठीक है। तो इससे क्या है, सर्वनाम का पूरा अर्थ जो वो क्लियर हो जाता है। और सही में बात भी ऐसी है कि संज्ञा को बार-बार प्रयोग करने के लिए ही सर्वनाम की उत्पत्ति हुई है, ठीक है, इतना क्लियर है। अब देखो, ये हमने तीनों पॉइंट्स जो है वो क्लियर कर लिए। अब नेक्स्ट देखो, सर्वनाम के भेद। आपने जो सर्वनाम के भेद है ना, हमेशा जो है वो सर्वनाम के छह भेद, डायरेक्ट जो है वो छह भेद पड़े होंगे, ठीक है। तो आज मैं आपके लिए जो है वो और भी गहराई से सर्वनाम का लेके आई हूँ, जिसका क्या है कि बहुत कम लोगों को, सौ स्टूडेंट्स होंगे उसमें से मतलब नाइन्टी परसेंट को जो है वो नहीं पता होता कि सर्वनाम के दो भेद होते हैं हमारे, ठीक है। ध्यान से समझेंगे इसको, सर्वनाम के दो भेद होते हैं हमारे, कौन-कौन से होते हैं दो प्रकार इसके देखेंगे। सबसे पहला है हमारा रूप उत्पत्ति के आधार पर। सर्वनाम के दो प्रकार होते हैं, रूप उत्पत्ति के आधार पर, और दूसरा जो होता है वो होता है व्याकरण या फिर प्रयोग के आधार पर। आज तक आपने हमने पढ़े होंगे तो हमने अधिकतर यही पढ़ा है, ठीक है, कि प्रयोग या व्याकरण के आधार पर कौन-कौन से जो हम पढ़ते हैं ये सारे अनिश्चयवाचक, पुरुषवाचक, निजवाचक, संबंधवाचक, प्रश्नवाचक, निश्चयवाचक, यही भेद जो है आज तक हमने अधिकतर पढ़े हैं। लेकिन जो हकीकत में है सर्वनाम के भेद वो दो प्रकार के हैं। फर्स्ट रूप या उत्पत्ति के आधार पर। अगर प्रश्न यहाँ पर ये उठता है कि एग्जाम में जिस तरह से आपको प्रश्न आएगा तो वो किस तरह से यहाँ पूछा जाएगा। अगर आपसे एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जाए ना कि सर्वनाम के कितने भेद है, तो सीधा आपने लिखना है कि उसके छह भेद होते हैं हमारे, ठीक है, मतलब ये वाले सारे भेद आपके आ जाएंगे। लेकिन एग्जामिनर आपको ये पूछे कि उत्पत्ति के आधार पर सर्वनाम के भेद बताइए, तब आपने दो प्रकार के भेद लिखने हैं, ठीक है। आपने देखना है कि दिशा निर्देश जो है प्रश्न में क्या दिया गया है। अगर आपसे पूछा है कि सर्वनाम के उत्पत्ति के आधार पर भेद बताइए तो आपने दो भेद लिखने हैं। अगर डायरेक्ट आपसे पूछा गया है कि सर्वनाम के कितने भेद होते हैं या फिर प्रयोग या व्याकरण के आधार पर सर्वनाम के कितने भेद होते हैं, तो भी कितने भेद होते हैं, छह भेद होते हैं टोटल, ठीक है। आज इस वीडियो में जो है हम रूप और उत्पत्ति के आधार पर जो भेद है वो क्लियर करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे प्रयोग और व्याकरण के आधार पर सर्वनाम के भेद, ठीक है।
ये आपने बिल्कुल ध्यान से देखना है कि उत्पत्ति के आधार पर जो दो भेद है वो किस तरह से बनते हैं, ठीक है। और यहाँ से जो प्रश्न पूछा जाता है ना, अधिकतर जो है वो यही प्रश्न पूछा जाता है कि मूल सर्वनाम की संख्या कितनी होती है, ठीक है। ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट होता है और बार बार ये पूछा जाता है। तो ये जो मूल सर्वनाम होते हैं इनकी जो संख्या होती है वो ग्यारह संख्या होती है, ठीक है। इनमें इस इस पूरे आ, प्रकार में जो है ये प्रश्न जो बहुत इंपॉर्टेंट रहता है आपका, ठीक है। अब देखेंगे हम कि उत्पत्ति के आधार पर दो प्रकार होते हैं, तो कौन कौन से होते हैं। फर्स्ट आ गया हमारा मौलिक मूल आधार पर, ठीक है, और दूसरा जो आ गया हमारा यौगिक सर्वनाम, ठीक है, मौलिक मूल सर्वनाम और दूसरा यौगिक सर्वनाम। अब ये मौलिक मूल सर्वनाम क्या होते हैं इसके बारे में देखेंगे हम। ये जो मौलिक मूल सर्वनाम होते हैं ना, ये होते हैं कि सर्वनाम का जिस रूप में जन्म हुआ हो, मतलब सर्वनाम जैसे मैं है तो मैं का मैं ही रहा हो, जैसे मैं है, तू है, आप है, जो, सो, कौन, क्या, ठीक है, ये सारे जो है हमारे मूल सर्वनाम में आते हैं। मतलब इनमें कोई भी मॉडिफिकेशन नहीं हुई होती, जिस तरह से इनका जन्म हुआ है ना वो एज it is he रहते हैं। इनकी टोटल जो संख्या है वो होती है हमारे पास ग्यारह, ठीक है। तो कौन कौन से ये आपने देख लेने हैं, जैसे मैं, तू, आप, यह, वह, जो, सो, कौन, क्या, कोई और कुछ, ठीक है। तो टोटल देखो कितने हैं ये हमारे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ठीक है। टोटल जो है हमारे ग्यारह है। और इसमें से आपसे जो प्रश्न पूछा जाता है तो इनकी संख्या से संबंधित प्रश्न ही अधिकतर पूछा जाता है कि मूल सर्वनामों की संख्या कितनी है। तो कितनी है मूल सर्वनामों की संख्या? ग्यारह है, ठीक है। इतना क्लियर हो गया आपको कि मौलिक या मूल सर्वनाम क्या होते हैं। तो चलो नेक्स्ट पे आ जाते हैं हम, यौगिक सर्वनाम। अगर आप ध्यान से देखें तो यौगिक, तो मैंने आपको कहा है कि कोई भी चीज़ है वो रटनी नहीं है, आपने समझनी है। तो समझनी कैसे है कि यौगिक, योग मतलब किसका योग, ठीक है। यौगिक का मतलब हो गया जब हाँ, जो दो शब्द आपस में मिलते हैं, यौगिक, ठीक है, योग जमा उनका। तो देखो जब मूल सर्वनाम पर लिंग, वचन, कारक का प्रभाव पड़ता है तो उसे यौगिक सर्वनाम कहते हैं। अब इसको समझेंगे कैसे, क्या बताया मैंने, एकदम एक बार फिर से पढ़ेंगे। जब मूल सर्वनाम, अब हमारे जो मूल सर्वनाम है वो क्या है, ये सारे जो हमने ग्यारह पढ़े अभी, ये सारे हैं मूल सर्वनाम। इन ग्यारह मूल सर्वनामों पर जब लिंग, वचन, कारक या फिर काल का प्रभाव पड़ता है तो उस, उनको लेके ये परिवर अपना रूप परिवर्तित कर लेते हैं। ये ग्यारह संख्या वाले सर्वनाम अपना रूप परिवर्तित कर लेते हैं, तो उन्हीं को ही हम यौगिक सर्वनाम कहते हैं। अब समझो कैसे परिवर्तित कर लेते हैं, ये भी पता होना चाहिए आपको, ठीक है। अब जैसे हम, हमने ये ले लिया अपना फ़र्स्ट ले लिया हमने, क्या है ये हमारा मूल सर्वनाम है मैं। तो मैं का उदाहरण देख के मैं समझाती हूँ, बाकी आपको सारे क्लियर हो जाएँगे ये, ठीक है। मैं है तो मैं में जब हम कारक लगाएँगे ना को, ठीक है, जैसे जैसे कोई वाक्य है ना, ठीक है, तो मैं के साथ जब कारक लगेगा, कर्ता के साथ कारक आ गया हमारा, को आ गया, ठीक है, को लिखना है आपने, ठीक है। तो इधर ध्यानपूर्वक की बात सुनेंगे मेरी, ठीक है। तो मैं के साथ जब को लगाओगे आप कारक, तो आप क्या लिखते हो यहाँ पर, सोचो जरा क्या लिखते हो। जब मैं के साथ कारक को आ गया तो ये दोनों मतलब प्लस हो जाएँगे आपस में। तो मैं और को जब प्लस हो गया तो हम मैं को लिखते हैं, कभी लिखते नहीं लिखते ना, इसमें परिवर्तित हो जाता है किसमें, मैं जो है वो परिवर्तन किसमें हो जाता है, किसमें हो जाता है, मुझको, ठीक है। इसी परिवर्तन को हम क्या कहते हैं, इसी परिवर्तन से बने सर्वनामों को ही हम यौगिक सर्वनाम कहते हैं। मतलब लिंग वचन कारक, यहाँ पर जो है मैं पर किसका प्रभाव पड़ा, कारक का प्रभाव पड़ा, इसीलिए ये मैं जो है किस, किसमें परिवर्तित हो गया, मुझको, ठीक है। आगे देखो, अगर हाँ इसमें देखो कारक को की जगह से आ गया तो हम क्या लिखते हैं, मैं से लिखते हैं, लिखते नहीं लिखते ना, ये चीज हम नहीं लिखते, हम क्या लिखेंगे इधर, मुझसे, मुझसे। तो ये परिवर्तन ही यौगिक सर्वनाम कहलाते हैं। अब देखो वचन, वचन में कैसे, अगर हमारा वचन में परिवर्तन आए तो कैसे आएगा, मैं का क्या होता है, मैं तो एक वचन है, इसका बहुवचन क्या आएगा हमारा, हम। इसी तरह से ये मुझको, हम, ये सारे जो होते हैं उसको क्या आ जाते हैं हमारे, ये सारे जो आ जाते हैं यौगिक सर्वनाम में आ जाते हैं। और इनका ये मानना है कि यौगिक सर्वनाम जो होते हैं वो अनगिनत होते हैं, ये अपना रूप बदलते रहते हैं लिंग वचन कारक काल के अनुसार, ठीक है। तो ये होते हैं हमारे यौगिक सर्वनाम। अब देखिए जो इनमें से इंपॉर्टेंट क्या है आपका, इंपॉर्टेंट यही है कि मौलिक और मूल सर्वनाम की संख्या कितनी है। तो टोटल संख्या है हमारी ग्यारह। और मौलिक मूल सर्वनाम क्या होते हैं हमारे, जो ज, क्या सर्वनाम का जिस रूप में जन्म हुआ होता है उसे ही हम क्या कहते हैं, मूल सर्वनाम कहते हैं। और यौगिक क्या होता है, जब मूल सर्वनाम जो है लिंग वचन कारक काल का प्रभाव पड़ता है तो उसे हम यौगिक कहते हैं। और मतलब लिंग वचन कारक काल के प्रभाव से जो परिवर्तन आता है ना मूल सर्वनाम में, उन्हें ही हम यौगिक सर्वनाम कहते हैं, ठीक है। तो आपने ये ध्यान में रखना है। यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट बातें कि सर्वनाम के भेद, अगर एग्जामिनर आपसे पूछें कि रूप उत्पत्ति के आधार पर सर्वनाम के कितने भेद है, तो आपने कितने बताने हैं, दो भेद है। अगर पूछा जाए कि सर्वनाम के कुल कितने भेद है, तो छह भेद है। अगर पूछा जाए सर्वनाम के प्रयोग व्याकरण के आधार पर कितने भेद है, तो छह भेद आपने बताने हैं। ठीक है, इतना क्लियर हो गया आपको। अब आज जो है हमने क्या किया, सर्वनाम के बारे में पढ़ा, उसकी डेफिनेशन की, शाब्दिक शाब्दिक अर्थ बहुत ज़रूरी होता है। सर्वनाम, सर्व जमा नाम मतलब सबका नाम, सब पर जो नाम फिट आ जाए उसी को ही हम सर्वनाम कहते हैं। ठीक है, क्यों ज़रूरी है, पैराग्राफ के थ्रू मैंने आपको जो वो पूरा क्लियर किया था कि हमें क्यों ज़रूरी होता है ये। ठीक है, ये थी आज की हमारी वीडियो जिसमें हमने सर्वनाम के सिर्फ एक प्रकार के बारे में पढ़ा। कौन सा प्रकार, उत्पत्ति के आधार पर दो प्रकार, जैसे वो मौलिक और यौगिक। नेक्स्ट वीडियो में जो हम पढ़ेंगे पढ़ेंगे प्रयोग और व्याकरण के आधार पर, जो हम विद trick करेंगे, जिसका trick क्या है इतना सा मैं आपको बता दूं, अपना सपना। ये हमने पहले भी मैंने आपको एक से दो बार बताया था ये। तो अ से क्या आ जाता है हमारा, अनिश्चयवाचक, प से पुरुषवाचक, ठीक है, और न से निजवाचक, स से संबंधवाचक, प से प्रश्नवाचक और ना से निश्चयवाचक। ठीक है, इन सभी को हम डिटेल आउट करेंगे नेक्स्ट वीडियो में कि किस तरह से आप पहचानोगे कि ये अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, ये निजवाचक है, निश्चयवाचक है या कौन सा सर्वनाम है। ठीक है दोस्तों, तो ये थी दोस्तों आज की मेरी वीडियो। ठीक है, बहुत जल्दी मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, टेक केयर।